Ultra Bhakti channel पर आपका स्वागत है और नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भूलें। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी तिथि को निर्जला एकादशी के नाम से जाना जाता है। निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। निर्जला एकादशी का व्रत बिना पानी के रखा जाता है। इस साल निर्जला एकादशी 21 जून को मनाई जाएगी। इस व्रत में अन्न और जल का त्याग किया जाता है। जल की एक बूंद भी इस व्रत में ग्रहण नहीं की जाती है। बिना जल ग्रहण किए ही इस व्रत को पूर्ण करना होता है। ऐसे में अगर आप पहली बार निर्जला एकादशी का व्रत रखने जा रहे हैं तो आपको इस व्रत से जुड़ी बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। घर की साफ सफाई के बाद करें लक्ष्मी पूजा। एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर घर की साफ सफाई करें और सुबह उठकर स्नान ध्यान कर भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की पूजा करें। इस दिन स्वच्छता के नियमों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। निर्जला एकादशी व्रत में पूजा के समय पीले रंग की चीज़ों का प्रयोग करें। पीला रंग भगवान विष्णु को प्रिय है। एकादशी के दिन चावल ग्रहण नहीं करना चाहिए। एकादशी व्रत में सुबह और शाम के समय अवश्य पूजा करें। इस दिन रात में सोना नहीं चाहिए और भजन कीर्तन करना चाहिए। निर्जला एकादशी व्रत में ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। निर्जला एकादशी व्रत में काम, क्रोध आदि से बचना चाहिए। निर्जला एकादशी व्रत का पारण नियम से करें और दान आदि भी देना चाहिए। पीपल के पेड़ में देवताओं का निवास स्थान बताया जाता है। भगवान को प्रसन्न करने के लिए और उनका आशीर्वाद पाने के लिए इस एकादशी पर पीपल के पेड़ के नीचे घी का दीपक जरूर जलाए। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए करें ये कार्य। एकादशी के दिन शाम को घर के हर एक हिस्से में दीपक जरूर जलाना चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद मिलता है, जिसके कारण से आपके घर में कभी धन की कमी नहीं रहेगी। ऐसी है निर्जला एकादशी की महानता।